नमस्कार, YouTube channel Anuniverse Study में आपका स्वागत है। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो की जानकारी समय-समय पर मिलती रहे। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे PRACTICE SET नंबर 6 और इसमें HSSC की सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। तो पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र स्थित है। ऑप्शन पानीपत में, करनाल में, हिसार में, मानेसर में। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी मानेसर में। भारत सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने 14 नवंबर उन्नीस सौ सतानवे को मस्तिष्क अनुसंधान के लिए समर्पित एक केंद्र की स्थापना की, जिसे राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र का नाम दिया गया, जिसे एनबीआरसी भी कहते हैं, नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर। और इसके फाउंडर डायरेक्टर विजय लक्ष्मी रविंद्रनाथ को भारत सरकार द्वारा 2010 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक हरियाणा में स्थित निजी विश्वविद्यालय है? ऑप्शन है कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय, गुरु जम्बेश्वर विश्वविद्यालय, महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय और एमईटी विश्वविद्यालय। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी एमईटी विश्वविद्यालय एक निजी विश्वविद्यालय है जिसकी स्थापना 2010 में हुई थी। यह राष्ट्रीय राजमार्ग 8 पर स्थित है और यह मानेसर गुरुग्राम में है और यह 1200 एकड़ में फैला हुआ है। बाकी ये जो तीन विश्वविद्यालय हैं ये सारे सरकारी हैं। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय कुरुक्षेत्र में है, गुरु जम्बेश्वर विश्वविद्यालय हिसार में है और महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय रोहतक में है। अगला प्रश्न है, हरियाणा में प्रथम विश्वविद्यालय किस नगर में स्थापित हुआ? ऑप्शन है मुरथल, सिरसा, कुरुक्षेत्र और रोहतक। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी कुरुक्षेत्र। इस विश्वविद्यालय की स्थापना वर्ष 1956 में आवासीय विश्वविद्यालय के रूप में हुई थी। इसकी नींव भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने रखी थी और यह उस पवित्र भूमि पर अवस्थित है जहां महाभारत का युद्ध हुआ था तथा श्री कृष्ण ने अर्जुन को भगवत गीता का संदेश दिया था। और यह विश्वविद्यालय 400 एकड़ भूमि पर विस्तृत है और इसकी शुरुआत केवल संस्कृत विभाग के साथ हुई थी। अगला प्रश्न है, चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन है करनाल, हिसार, गुरुग्राम, अंबाला। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी हिसार। इस विश्वविद्यालय की स्थापना 2 फरवरी 1970 को हुई थी। इसको पहले हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी कहते थे, लेकिन 31 अक्टूबर 1991 को इसका नामकरण भारत के सातवें प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह के नाम पर रखा गया। और यह विश्वविद्यालय भारत के सभी कृषि विश्वविद्यालयों में सर्वाधिक शोध पत्र प्रकाशित करता है। उन्नीस सौ सतानवे में इसे भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा सर्वश्रेष्ठ संस्थान का सम्मान दिया गया और भारत के हरित क्रांति तथा श्वेत क्रांति में इस विश्वविद्यालय का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। और यह एशिया की सबसे बड़ी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है जो 7,219 एकड़ में फैली हुई है।
अगला प्रश्न है, हरियाणा राज्य में कहाँ कल्पना चावला की याद में मेडिकल कॉलेज खोला गया है? ऑप्शन है फरीदाबाद, कुरुक्षेत्र, पंचकुला और करनाल। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी करनाल। इस मेडिकल कॉलेज की जो जो आधारशिला है वो 1 दिसंबर 2012 में रखी गई थी और इस मेडिकल कॉलेज पर 646 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं और यह तकरीबन 50 एकड़ में बना हुआ है। इस कॉलेज में 100 एमबीबीएस की सीटें रखी गई हैं और इस कॉलेज में इंडोर ब्लॉक में ग्राउंड फ्लोर सहित पाँच तल हैं और सभी ब्लॉक वातानुकूलित हैं और शुरुआत में मरीजों के लिए कॉलेज में 350 बेड होंगे और जल्द ही इसे 700 बेड का लक्ष्य पूरा कर दिया जाएगा। और कॉलेज और अस्पताल में 55 सीनियर और 40 जूनियर डॉक्टर उपलब्ध होंगे और यह संख्या जल्द ही बढ़ा दी जाएगी। इस कॉलेज का उद्घाटन 18 मार्च 2017 को मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की अध्यक्षता में केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री जगत प्रकाश नड्डा ने किया। अगला प्रश्न है, हरियाणा के किस जिले में स्किल डेवलपमेंट यूनिवर्सिटी स्थापित करने की घोषणा की गई है? ऑप्शन है करनाल, रेवाड़ी, पलवल, हिसार। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी पलवल। पलवल के दुधौला गांव में 24 अप्रैल 2017 को मनोहर लाल खट्टर ने इस यूनिवर्सिटी की आधारशिला रखी और इसका पूरा नाम हरियाणा विश्वकर्मा कौशल विश्वविद्यालय है और युवाओं के लिए 800 कोर्स होंगे और सक्षम योजना हरियाणा के अंतर्गत प्रदेश के 10,000 स्टूडेंट को इसमें ट्रेन किया जाएगा। अगला प्रश्न है, 6 अप्रैल 2016 को हरियाणा के करनाल जिले में किस विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया गया? ऑप्शन है कृषि, पशुपालन, आईटीआई और बागवानी। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी बागवानी, क्योंकि बागवानी विज्ञान विश्वविद्यालय करनाल जिले के अंजनथली गांव में स्थापित किया जा रहा है और इस विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए केंद्र सरकार द्वारा 200 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता दी जाएगी। केंद्रीय कृषि मंत्री एवं किसान कल्याण मंत्री राधा मोहन सिंह ने आलू प्रौद्योगिकी केंद्र व बागवानी विज्ञान विश्वविद्यालय का उद्घाटन 6 अप्रैल 2016 को किया था। अगला प्रश्न है, करनाल हरियाणा में मेडिकल कॉलेज किसके नाम से प्रस्तावित है? ऑप्शन है करनाल, चौधरी देवीलाल, कल्पना चावला, भगत सिंह। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी कल्पना चावला। कल्पना चावला का जन्म करनाल में हुआ था और वो एक अंतरिक्ष यात्री हैं भारतीय मूल की, और एक अंतरिक्ष यान में उनकी दुर्घटना हो गई थी जब वो अंतरिक्ष से अपना जो मिशन है उसको कंप्लीट करने के बाद वापस आ रही थी। मात्र पंद्रह सोलह मिनट पहले ही वो प्लेन, कोलंबिया प्लेन था जी, वो दुर्घटनाग्रस्त हो गया था और उसके दुर्घटनाग्रस्त होने की वजह से एक फरवरी 2003 को कल्पना चावला की मृत्यु हो गई थी और उन्हीं की याद में यह मेडिकल कॉलेज करनाल में स्थापित किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, Lala Lajpat Rai university of veter veterinary तथा एनिमल साइंस के लिए नए परिसर की स्थापना कहाँ करने की घोषणा की गई है? ऑप्शन है रेवाड़ी, फरीदाबाद, पंचकुला, हिसार। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी हिसार। लाला लाजपत राय पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान विश्वविद्यालय हिसार में स्थित हरियाणा सरकार का विश्वविद्यालय है। इसका नामकरण भारत के महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी लाला लाजपत राय के नाम पर किया गया है। सन 1948 में पशु चिकित्सा महाविद्यालय को लाहौर से हिसार में स्थानांतरित किया गया। सन 1971 में यह चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय का भाग बन गया और 1 दिसंबर 2010 में इसे अलग करके Lala Lajpat Rai university of veterinary and animal science का नाम दिया गया। अगला प्रश्न है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा किस विश्वविद्यालय की नींव रखी गई? ऑप्शन है सिरसा, मुरथल, कुरुक्षेत्र और रोहतक। इसको मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ। इस प्रश्न का सही उत्तर है option C Kurukshetra. Doctor Rajendra Prasad ने 1956 में कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी थी। अगला प्रश्न है, central institute of plastic and engineering technology कहाँ पर स्थित है? इस प्रश्न का जो ऑप्शन हमारे पास है, पहला है हिसार, मुरथल और करनाल, यमुनानगर। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी मुरथल। केंद्रीय प्लास्टिक इंजीनियरिंग एवं प्रौद्योगिकी संस्थान, यह संस्थान भारत सरकार के रसायन व पेट्रो रसायन विभाग के अंतर्गत आता है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में की गई थी और वर्तमान में पूरे भारत में तेईस central institute of plastic and engineering technology के संस्थान हैं और अगले पाँच वर्षों में भारत सरकार इसको, इसकी संख्या तेईस से बढ़ाकर सौ करने की योजना बना रही है। अगला प्रश्न है, हरियाणा की पहली बागवानी यूनिवर्सिटी कहाँ पर स्थापित की गई है? ऑप्शन है करनाल, पंचकुला, गुरुग्राम, सिरसा। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए करनाल। अगला प्रश्न है, हरियाणा सरकार द्वारा राज्य के किस स्थान पर राजीव गांधी एजुकेशन सिटी की स्थापना की जा रही है? ऑप्शन है सादोपुर, अंबाला, कुंडली, सोनीपत, मानेसर, गुरुग्राम, बावल, रेवाड़ी। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी कुंडली, सोनीपत। हरियाणा सरकार द्वारा सोनीपत के कुंडली में राजीव गांधी एजुकेशन सिटी की स्थापना करने हेतु निर्णय लिया गया है और यह राज्य में उच्च शिक्षा, प्रौद्योगिकी शिक्षा यथा नैनो टेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी एवं जेनेटिक्स आदि हेतु धुरी का कार्य करेगा और इसमें कुल सीटों का 25 प्रतिशत हरियाणा के छात्रों हेतु आरक्षित रहेगा। और इस यूनिवर्सिटी की जो नींव जून 2012 में रखी गई थी और यहाँ पर कुछ एजुकेशन इंस्टीट्यूट जैसे Ashoka university, Bharati Vidyapeeth Sonipat, IIT Delhi extension campus, national institute of food technology, entrepreneurship and management, national law university, OP Jindal global university, SRM university, world school of design यहाँ स्थापित हो चुके हैं। और यह दिल्ली से सैंतालीस किलोमीटर की दूरी पर है और मात्र छप्पन मिनट के ट्रैवलिंग का यह रास्ता है। अगला प्रश्न है, Indian institute of management IIM कहाँ स्थापित है? ऑप्शन है सोनीपत, हिसार, गुरुग्राम, रोहतक। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी रोहतक। रोहतक का भारतीय प्रबंधन संस्थान या आईआईएम एक सार्वजनिक व्यवसाय विद्यालय मतलब बिजनेस स्कूल है। इसकी स्थापना 2009 में हुई थी और यह देश का आठवां भारतीय प्रबंधन संस्थान है। उत्तर भारत और एनसीआर क्षेत्र में यह पहला है और इसका जो उद्घाटन वो कपिल सिब्बल ने किया था और यह 200 एकड़ में फैला हुआ है। अगला प्रश्न है, महर्षि मार्कंडेश्वर विश्वविद्यालय किस शहर में स्थित है? ऑप्शन है पंचकुला, अंबाला, हिसार, यमुनानगर। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी अंबाला। अंबाला के मुलाना में यह स्थित है, अंबाला जिले के मुलाना में, और यह 217 एकड़ में है। इसके चार कैंपस हैं, एक मुलाना में है, दूसरा सदोपुर अंबाला में है, तीसरा करनाल में है और चौथा सोलन यूनिवर्सिटी हिमाचल प्रदेश में है। इस विश्वविद्यालय को महर्षि मार्कंडेश्वर ट्रस्ट ने शुरू किया था उन्नीस सौ तिरानवे में और इस ट्रस्ट ने हरियाणा राज्य में पहला इंजीनियरिंग कॉलेज, पहला मेडिकल कॉलेज और पहली डीम्ड यूनिवर्सिटी, तीनों प्राइवेट, इंजीनियरिंग कॉलेज भी प्राइवेट और मेडिकल कॉलेज भी प्राइवेट और डीम्ड यूनिवर्सिटी भी प्राइवेट, तीनों ये पहले इंस्टीट्यूट हरियाणा में प्राइवेट इसी ट्रस्ट ने स्थापित किए थे और इसके चांसलर डॉक्टर तरसेम गर्ग हैं। अगला प्रश्न है, चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन है जींद, रेवाड़ी, भिवानी और सिरसा। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी सिरसा। यह विश्वविद्यालय भारत के पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी देवीलाल के नाम पर 5 अप्रैल 2003 को स्थापित किया गया था और यह राज्य में यह राज्य के सिरसा जिले में अवस्थित है। इस विश्वविद्यालय में 16 विभाग तथा 40 कोर्स हैं। यहाँ पुस्तकालय, प्रयोगशाला तथा हॉस्टल की अच्छी व्यवस्था है। अगला प्रश्न है, ओपी जिंदल ग्लोबल निजी विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन है मानेसर, सोनीपत, मुरथल और गुरुग्राम। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी सोनीपत। जनवरी 2009 में इसकी स्थापना हुई थी और यह प्राइवेट और प्राइवेट या निजी विश्वविद्यालय है और यह 80 एकड़ में फैला हुआ है। इसको यूनिवर्सिटी के फाउंडिंग चांसलर नवीन जिंदल ने अपने पिता ओम प्रकाश जिंदल की याद में बनवाया है और यह एशिया की उन यूनिवर्सिटीज़ में से एक है जहां पर फैकल्टी स्टूडेंट रेशो एक रेशो तेरह है, एक अनुपात तेरह मतलब तेरह स्टूडेंट्स पर एक टीचर, और यह एनसीआर रीजन में है। अगला प्रश्न है, प्रजापति ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय है। ऑप्शन अंबाला में, रेवाड़ी में, पानीपत में, जींद में। इस प्रश्न का सही उत्तर है और ऑप्शन सी पानीपत में। इस संस्था की जो स्थापना है 1930 में दादा लेखराज ने की थी, जिन्हें आज प्रजापति ब्रह्मा के नाम से जानते हैं। जो लोग आध्यात्मिक शांति को पाने के लिए प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा उच्चारित सिद्धांतों पर चले हुए ब्रह्म कुमार और ब्रह्मा कुमारी कहलाए तथा इनकी शैक्षणिक संस्था को प्रजापति ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय का नाम दिया गया। इस विश्वविद्यालय की शिक्षाओं को वैश्विक स्वीकृति और अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त हुई है और इसका मुख्यालय राजस्थान में है। अगला प्रश्न है, हरियाणा राज्य में मत्स्य महाविद्यालय प्रस्तावित है। ऑप्शन है यमुनानगर में, सोनीपत में, गुरुग्राम में, हिसार में। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी हिसार में। हरियाणा सरकार ने हिसार के लाला लाजपत राय पशु चिकित्सा और पशु विज्ञान विश्वविद्यालय में मत्स्य विज्ञान महाविद्यालय स्थापित करने की योजना बनाई है, जो युवाओं को रोजगार के अवसर प्रदान करेगी। अगला प्रश्न है, किस विश्वविद्यालय को एफिलिएटिंग विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया है? इस प्रश्न में हमारे पास जो ऑप्शन है वो है लिंगराज विश्वविद्यालय, कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय, नीलम विश्वविद्यालय और अमेठी विश्वविद्यालय। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय। इन चारों ऑप्शन में कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय हरियाणा सरकार के अधिकृत है, बाकी तीनों ऑप्शन निजी विश्वविद्यालय हैं जो डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं। जैसे लिंगराज विश्वविद्यालय है, यह फरीदाबाद में है। नीलम जो एन आई I L M विश्वविद्यालय है यह कैथल में है। एम ई टी विश्वविद्यालय यह मानेसर गुरुग्राम में है। अगला प्रश्न, हरियाणा नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी कहाँ स्थापित की जा रही है? ऑप्शन है रेवाड़ी, फरीदाबाद, गुरुग्राम, झज्जर। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी गुरुग्राम। इस यूनिवर्सिटी, डिफेंस यूनिवर्सिटी की जो आधारशिला है 23 मई 2013 को भारत के भूतपूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने रखी थी। देश के लिए रक्षा क्षेत्र में नीति बनाने वाले विशेषज्ञों से लेकर विदेशों से रक्षा संबंधों पर अनुसंधान के लिए बनने जा रहे देश के पहले राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय का निर्माण शुरू हो गया है। गुरुग्राम के बिनोला गांव में बन रहे इस विश्वविद्यालय के लिए 205 एकड़ जमीन पर काम शुरू हो चुका है और इस पर लगभग 300 करोड़ की लागत आएगी। वर्ष 2018 में पूरी होने वाली इस योजना के लिए तैयार दस्तावेजों के मुताबिक यह पूर्ण स्वायत्त स्वायत्त संस्था होगी, जिसके विजिटर राष्ट्रपति और कुला कुलाधिपति केंद्रीय रक्षा मंत्री होंगे। अभी तक अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में ही रक्षा विश्वविद्यालय स्थापित हैं और विशेष प्रशिक्षण व पढ़ाई के साथ यहाँ पर सैन्य अनुसंधान केंद्र भी होगा। अगला प्रश्न है, दीनबंधु छोटूराम विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन है जींद, पानीपत, मुरथल और करनाल। इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी मुरथल। मुरथल। यह विश्वविद्यालय वर्ष उन्नीस सौ सतासी में दीन छोटू दीनबंधु छोटूराम विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी कॉलेज से नाम से जाना जाता था, लेकिन 6 नवंबर 2006 को इसको यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया और शुरू में यह हरियाणा में पहला सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज था और इस विश्वविद्यालय को तकनीकी शिक्षा गुणवत्ता सुधार कार्यक्रम चरण दो और विश्व बैंक परियोजना से सम्मानित किया गया है। इस संस्था ने अपनी शुरुआत मैकेनिकल इंजीनियरिंग एवं इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के साथ की थी और यह राष्ट्रीय राजमार्ग एक पर स्थित है, दो सौ तिहत्तर एकड़ में है और सोनीपत रेलवे स्टेशन से आठ किलोमीटर और दिल्ली के आईएसबीटी से 50 किलोमीटर की दूरी पर है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं social site Facebook, Twitter, WhatsApp पे अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और Anuniverse Study को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप इसके Facebook page Anuniverse Study को भी ज्वाइन कर सकते हैं। जल्द ही हाजिर होंगे PRACTICE SET सात लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।